ब्रम्हाण में वे आकार ले रहा है जो इस वक्त आप अपनी भावनाओं से आज्या चक्र पर निर्मित कर रहे हैं क्या आपको कुछ बहतरीन होने की खुशी का आभास वायू में नहीं हो रहा क्या आप अपने रिदय की गेहराईयों में उठ रही उमंग महसूस नहीं कर रहे यदि आप अपने आसपास छे नौ और दस दस जैसी दिव्य संख्याओं को बार बार देख रहे हैं तो यह संदेश आपके लिए ही भेजा जा रहा है इस उल्जा को ग्रहन करने के लिए दस दस लिखकर अपनी पुश्टी दें मीरी प्रिये जिस कल्पना के संसार को आपने रचा है वे मूत रूप धारन कर रहा है सुक्ष्म परमाणू ब्रह्माण में एकत्रित हो उसे आकार दे रहे हैं जैसे मा के गर्भ में जीवात्मा की पहली कोशिका बनते ही वे हर दिन नया आकार लेती है किन्तु मा को उसका पता महीने बाद लगता है उसी तरह आपकी कल्पनाओं में रची गई दुनिया ब्रह्माण में पहले ही आकार लेने लगती है किन्तु आपको तब आभास होता है जब आपको भौतिक जगत में उसके लक्षन दिखाई देते हैं अर्थात चीजे आपके अनुकूल होने लगती हैं मेरी प्रिये मैं तुम्हें ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि तुम ब्रह्माण में आकार ले रहे स्वरूप को महसूस कर सकते हो क्योंकि तुम एक आध्यात्मिक व्यक्ती हो जो इस बात को इस पस्ट जानता है कि ब्रह्माण में घट रही हर एक घटना हमारे भीतर हो रही हलचल से जुड़ी होई है थोड़ी सी समवेदन शेलता और जागरुकता आपको वे सब कुछ दिखा सकती है जो होने जा रहा है आईए मेरी साथ उस आद्रिश आलोकिक जगत में हो रहे बदलाव को देखने का प्रयास करें अपने नेत्रों को बंद करते हुए गेहरी सास अंदर भरें और दोनों हातों को रिदय पर रखते हुए उस गुलावी प्रकाश को महसूस करें जो ब्रम्हार से सीधा आपके उपर गिर रही है जब आप पूरी तरह एक काग्र होकर स्वैम को ब्रम्हार से जुड़ा हुआ महसूस करेंगे तो उस आकार ले रही खुशी की तरंग को अपने ही रिदय में महसूस कर पाएंगे और स्वैम जान जाएंगे आगे क्या होने जा रहा है क्या आप ब्रम्हार से जुड़ने को तैयार है प्रति दिन दिव्य मार्ग दर्शन के लिए मुधिता स्पीच्वालिती को सब्सक्राइब कर अपना मुल्यवान सहयोग दे